हेलो एवरेवन कैसे हैं आप सब तो दोष्टो आप ने मेरे चैनल पे बहुत सारी आइस क्रेम की रेसीपीज देखे वीघ और आपने ये जान लिया होगा कैसे सिर्फ घर के सामान से हम सिर्फ दूद का इस्तमाल करके आइसक्रेम बना सकते हैं तो ऐसे ही बहुती बना कर रख सकते हैं और मजा ले सकते हैं समर का तो ये देखिए कितनी टेस्टी डिलिशेस टुटी फुरुटी आइस क्रीम जो सब को बड़ों को चोटों को पसंद आती है तो ये रेसिपी पूरी देखिए और हाँ मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीचे और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए मेरे चैनल पेज को ज़रूर एक बार विजिट करिए तो दोस्तों ये जो है ना ये है आईस क्रीम बेस इसकी लिंक मैंने आई बटन में दे रखी है सिर्फ दूद से आईस क्रीम बेस कैसे बनाए ये इसकी रेसिपी है तो एक आईस क्रीम बेस से आप बहुत सारी धेर सारी आईस क्रीम से बना सकते हैं और ये जो आप देख रहे हैं ये प्लेन वनीला आईस क्रीम है ये देखिए ये बहुत ही टेस्टी डिलिशिस बनी है आप बाहर की खाएंगे और घर की खाएंगे तो घर की जादा पसंद आएगी आपको तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं कुछ नहीं करना है सिर्फ टूटी फ्रूटी लेनी है और यह जो आइस क्रिम बेस हमने घर पे बना के रखा है इसको इसके साथ मि विजित करिए और आइस क्रिम की जो प्लेलिस्ट है उसको एक बार जरू देखिए और प्रेटी किचन पे मैं लाती हूँ हर रोज सिर्फ सिर्फ काम की रेसिपीज और बहुती आसान रेसिपीज और जो की घर के सामान से बनी होती है तो चलिए अब इसको हमने ओरनाइट फ्रीज कर लिया है 6-7 गंटे अल्मोस्ट 8-9 गंटे अगर होगे तो बहुत अच्छा है तो चलिए इसको स्कूप आउट करते हैं तो आप भी इसका ऐसे ही मजा लिजे घर पे जरूर बनाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे लाइक कीजे इस वीडियो को और ऐसे बार ज़रूर ट्राइ कीजिए मेरे रेसिपीज बहुत ही ज़्यादा काम की होती हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए रखे अपना ख्याल टेक केर बाबाई